Hello friends, how are you all? I hope इस वीक में हमने जितने भी वर्ड्स किए आपको वो याद होंगे। एक बार हम उन्हीं वर्ड्स की रिवीजन कर लेते हैं। I have already told you कि जितनी बार आप रिवीजन करोगे उतनी बार चीज़ें आपको ज़्यादा याद रहेंगी। ठीक है, ज़्यादा बात ना करते हुए हम वर्ड स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड जो हमने सीखा, हमने इस वीक में वर्ड सीखा रमेज। रमेज पे हमने सीखा था कि वो रम रख के गया था मेज पे। हमने सीखा कि रम रख के गया था मेज पे और मिल नहीं रही, पापा जी घर आ चुके हैं, रम मिल नहीं रही, तो वो रमेज कर रहा है। रमेज का मतलब होता है टू सर्च समथिंग अनसिस्टमेटिकली। फिर हमने वर्ड सीखा था रुमिनेट। रम से ही वर्ड आया था रुमिनेट। हमने सीखा कि रम लेके आया और सोच रहा है इन ले जाऊं, अंदर जाके एट करूं उसके साथ में, या बाहर ही बैठ के पी लूं, तो रुमिनेट कर रहा है। रुमिनेट का मतलब होता है किसी चीज़ पे सोचना, सोच विचार करना, टू थिंक डीपली। इसी का हमने सिनोनिम किया था कंटेम्पलेट। कौन टेम्पल के अंदर बैठ के एट करेगा या कौन टेम्पल की प्लेट चुरा के ले गया, कुछ भी लिंक कर सकते हो, और मतलब होता है टू थिंक। फिर हमने इसी के लिए एक IDIOM किया chew the cud. Chew the cud का मतलब भी था टू थिंक समथिंग डीपली। ठीक है, और च्यू the कड का ही मतलब होता है जो गाय भैंस वगैरह जो जुगाली करते हैं उसी को बोलते हैं च्यू the कड। फिर हमने एक वर्ड सीखा स्कोच। स्कोच जो वर्ड है, स्कोच का मतलब होता है, स्कोच का एक मतलब होता है मेड इन स्कॉटलैंड, स्कोच का एक मतलब दारू के लिए भी है, और स्कोच का ही एक मतलब होता है to stop something in starting, to prevent something from happening. Scotch लेके आया और स्कोच पीने का प्लान कर रहा था, लेकिन पापा जी आ गए थे तो स्कोच पीने के प्लान को स्कोच करना पड़ गया। निप इन the बड, हमने इसी के लिए एक IDIOM सीखा था, निप इन the बड। ठीक है जी। फिर हमने सीखा बकनेलियन। बकनेलियन वर्ड में सीखा हमने कि बच्चन भी हो गया एलियन। क्यों हो गया एलियन? क्योंकि उसने दारू पी ली थी। तो बकनेलियन का मतलब होता है बेवड़ा, ड्रंकन, या बकनेलियन का मतलब होता है इन्वॉल्विंग लॉट ऑफ ड्रिंकिंग। ठीक है, बकनेलियन का सिनोनिम था ड्रंकन। इसी का हमने सिनोनिम किया डिप्सी। डिप, डिब गया सी, डुब गया सी दारू दे विच, डिप्सी। ठीक है जी। फिर हमने सीखा बिबुलस। बिबुलस में हमने सीखा था ये जो बिब वर्ड है, बिब का मतलब ही होता है टू एब्जॉर्ब समथिंग। बिब माने टू एब्जॉर्ब, OUS माने फुल, फुल ऑफ, तो बिबुलस हो जाता है जब फुल एब्जॉर्ब कर ली हो, जब ज़्यादा दारू पी ली हो तो उसको बोल देते हैं बिबुलस। फिर हमने वर्ड सीखा था टिप्सी, एने पित्ती सी, कितनी पित्ती सी, टिप विच मिली सी ओही पित्ती सीगी, तो टिप्सी हो जाता है थोड़ी सी पी लेना। टिप्सी होता है लेस ड्रंकन, पी रखी है लेकिन लेस ड्रंकन है। बिबुलस, डिप्सी और बकनेलियन फुल ड्रंकन होते हैं। जिसने बिल्कुल नहीं पी रखी उसको हम बोलते हैं सोबर, और जो कभी नहीं पीता उसको हमने बोला था टी टोटलर, टोटल टी पीता है। बिब का हमने एक मतलब सीखा, बिब माने एब्जॉर्ब, और बिब का ही एक मीनिंग हमने सीखा था एप्रन। छोटे बच्चे के गर्दन पे हम यहाँ पे बच्चे को जब भी फीडिंग करवाई जाती है तो उसके यहाँ पे एक एप्रन पहनाया जाता है, उसको बोलते हैं बिब। फिर हमने सीखा इम्बाइब। इम्बाइब का मतलब था टू टेक इन, किसी इंफॉर्मेशन को ले लेना, या टू ड्रिंक अल्कोहल, इसका था दारू पीना या इंफॉर्मेशन लेना, ठीक है जी। फिर हमने सीखा था ओरजी। ओरजी में सब कहते हैं और ले लो जी, और ले लो जी। ओरजी होती है एक ऐसी पार्टी जिसमें बहुत ज़्यादा अल्कोहल यूज़ होती है, ड्रग्स यूज़ होती है। इसी के लिए हमने एक सीखा था रेव पार्टी। ओरजी का हमने एक मीनिंग ये भी सीखा कि समथिंग इन एक्सेस, और कोई जब बुरी चीज़ एक्सेस में होती है तो उसको बोलते हैं रेव पार्टी, सॉरी ओरजी। फिर हमने सीखा डिलीरियम। डिलीरियम हमने सीखा जी डेली रम पीता था और डेली रम पीने के कारण उसके मेंटली प्रभाव पड़ गया, मेंटली इलनेस हो गई, उसको बोलते हैं डिलीरियम। डिलीरियम का मतलब था कि मेंटल इलनेस या लार्ज अमाउंट, मतलब बहुत ज़्यादा एक्सेस में किसी चीज़ के लिए एक्साइटमेंट। फिर हमने सीखा था इशमेल। ईश, इश, किसी गंदी चीज़ को बोला ईश, ये तो मैल है, इसको बाहर करो। इशमेल का मतलब होता है कास्ट अवे, पराया। पराया वर्ड हमने एक बारी पहले भी सीखा था। फिर वर्ड आया जिब्रिश। वर्ड आया जिब्रिश। जिब्रिश को हमने सिनोनिम किया रबिश से। रबिश से हमने इसको याद किया। जिब्रिश का मतलब ही होता है बकवास। इसमें हमने सीखा था ड्रिवल, ड्राइव वेल, या तो ड्राइव कर ले वेल, ड्रिवल मत कर। ड्रिवल का मतलब भी होता है बकवास। बैबल, बै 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 बै, बकवास, बै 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 मत कर, बैबल मत कर। पहला वर, राखी सावंत ने कहा कि मैं पहला वर बनाऊंगी, पहला वर भी था बकवास। फिर वर्ड सीखा शिवर। शी का जब वो वर बनने जा रहा था तो वो शिवर करने लगा। आजकल ठंड पड़ रही है, आपको भी थोड़े दिनों में शिवरिंग होने लगेगी, तो शिवर होता है कांपना, कांप कपाना। शी का वर बनने से पहले हर बंदे की या बनने के बाद हर बंदे की कपकपी छूट जाती है। शी का वर बनो चाहे क्वीन का वर बनो, कपकपी तो छूटेगी ही। शीवर, क्वीवर, इसी का सिनोनिम था ट्रेम्बल। कह रहे तेरे में बल अब कम हो गया है, तू कांपता है, तो ट्रेम्बल। इसी का सिनोनिम था क्वेक, अर्थक्वेक और शेक, ठीक है जी। सबका मतलब होता है कांपना। फिर क्वीवर वर्ड का ही हमने दूसरा मतलब सीखा था कि क्वीन का वर बनने गया तो क्वीवर में से एरोज निकाले। क्वीवर का मतलब होता है कि तरकश। फिर वर्ड आया स्कैबर्ड। स्कैबर्ड वर्ड होता है, ये था केस फॉर एरोज, ये था केस फॉर स्वॉर्ड, कबर्ड में रखते हैं हम स्कैबर्ड को। और ये था होल्स्टर, होल ऐसा केस जिसमें होल करने वाली चीज रखते हैं, हैंडगन, पिस्टल, होल्स्टर बोलते हैं उसको। फिर हमने वर्ड सीखा बोल्स्टर। होल्स्टर से रिलेटेड मिलता जुलता वर्ड बोल्स्टर। कह रहा है बोलने से आपका स्तर बोल्स्टर होगा, इंप्रूव होगा, स्ट्रेंथन होगा, मजबूत होगा। बोल्स्टर का मतलब होता है टू सपोर्ट या स्ट्रेंथन करना।
इसी का सिनोनिम क्या, रीइंफोर्स। री माने दोबारा, इन माने अंदर, फोर्स किसी के अंदर दोबारा से फोर्स डालना, रीइंफोर्स। बटर और रस से आपकी बॉडी बटरेस होती है। बटरेस का मतलब हो जाता है सपोर्ट करना, स्ट्रेंथन करना। एस्पाउस, स्पाउस हमने सीखा था, स्पाउस का मतलब होता है लाइफ पार्टनर। लाइफ पार्टनर भी एक दूसरे को एस्पाउस करते हैं। तो ये सारे सिनोनिम थे, बोल्स्टर, रीइंफोर्स, बटरेस, एस्पाउस। इन्हीं का सिनोनिम हमने एक फ्रेजल वर्ब सीखी, स्टैंड बिहाइंड। इसका मतलब भी होता है सपोर्ट करना। Advocate as a verb meaning होता है सपोर्ट करना, मजबूत करना। ऐसा ही फिर हमने एक फ्रेजल वर्ब सीखी वाउच फॉर। वाउच फॉर का मतलब होता है किसी के लिए गारंटी देना। Then we learn spouse, spouse माने लाइफ पार्टनर। फिर हमने एक वर्ड सीखा बगैबू। बगैबू होता है जिससे आपको डर लगे। इसमें हमने सीखा था बगले रे भू आया, भूत आ गया तो भागले। फिर हमने सीखा भगले बियर आया, बियर माने भालू, तो बुगैबू या बगबियर दोनों का मतलब होता है एन ऑब्जेक्ट ऑफ फियर। फिर हमने सीखा था स्पेक्टर, इंस्पेक्टर का स्पेक्टर, ये भी होता है जिससे आपको डर लगे। फैंटम तो होता ही भूत है। फिर हमने सीखा था एपेरिशन। एपेरिशन में हमने याद किया ओपरी आ गई उसके अंदर, तो ओपरी से हमने याद किया कि भूत। तो हमने ये सारे वर्ड सीखे, bugaboo, bugbear, spectre, phantom, apparition. सबका मतलब था भूत, जो आपको भूत, जो चीज़ आपको डराए। और इन भूतों को भगाने के लिए हमने बुलाया एग्जोर्सिस्ट को। हमने बुलाया एग्जोर्सिस्ट को। एग्जोर्सिस्ट होता है भूत भगाने वाला तांत्रिक, और एग्जोरसाइज होता है भूत भगाना। फिर हमने एक वर्ड सीखा बुकनीर। बुकनीर का मतलब होता है भूखा हो जो नीर में, पानी के अंदर। पायरेट हमने इसका मीनिंग सीखा, पायरेट होता है लुटेरा। फिर हमने वर्ड सीखा रैम्पेज, बुकनीर। फिर हमने वर्ड सीखा रैम्पेज, जो रम पी के सबसे आगे चल रहा था और वहाँ पे उसका पैर लड़खड़ा गया, आउट ऑफ कंट्रोल हो गया। रैम्पेज का मतलब होता है आउट ऑफ कंट्रोल। इसी का सिनोनिम था अमोक, किसी ने आपका मोक मजाक उड़ाया तो आप हो गए आउट ऑफ कंट्रोल। इसी का सिनोनिम था बर्जर्क, ये भी होता है आउट ऑफ कंट्रोल। लोगों का भेजा सरक गया, सरक गया तो आउट ऑफ कंट्रोल हो गए। फिर हमने सीखा जब लोग आउट ऑफ कंट्रोल हो गए तो उनको लगा दी गई मैनेकल्स। मैनेकल होता है हथकड़ियाँ या किसी को लिमिट में लेके आना। ये आउट ऑफ कंट्रोल हो गए, लिमिट से बाहर हो गए, उनको फिर मैनेकल किया गया, यानी कि लिमिट्स में लाया गया। मैन की अक्ल ठिकाने लगाने के लिए मैनेकल लगाई जाती हैं, मैनेकल्स लगाई जाती हैं। मैनेकल्स हो जाता है हथकड़ियाँ, मैनेकल होता है लिमिट्स में लाना। इसी का सिनोनिम था शैकल, शाकाल को शैकल से बांधा गया। ओ फैट, फैटर इसी का सिनोनिम था। ओ फैट, ज़्यादा टर्टर मत कर, फैटर कर दूंगा। इसी का सिनोनिम हैंडकफ, हैंडकफ्स यूज़ करते हैं हथकड़ियाँ हाथ में कफ्स की जगह पे। इन्हीं का सिनोनिम आयरन्स। और इसके लिए हमने दो IDIOM सीखे थे, एक सीखा क्लैंप इन आयरन्स, दूसरा सीखा अंडर लॉक एंड की। दोनों का मतलब था किसी को जेल में डालना।
ठीक है जी। एक हमने IDIOM ये भी सीखा था, to talk through one's hat. To talk through one's hat का मतलब था सिर के ऊपर की बातें करना, बकवास करना। ये जो वर्ड्स थे पैलावर, बेबल, ड्रिवल, जिब्रिश, इन्हीं सब का सिनोनिम था to talk through one's hat. एक वर्ड सीखा एक्सटेसी, हमने सीखा किसी की ऐसी की तैसी, ऐसी की तैसी करके हमें मिलती है एक्सटेसी। फिर हमने सीखा फेलिसिटी, फैली हुई है पूरी सिटी में फेलिसिटी। मैरी कॉम अभी जीत के आई तो फैल गई पूरी सिटी में, उसकी पूरी सिटी में फेलिसिटी, तो खुशी फैल गई, एक्सट्रीम हैप्पीनेस। इसी का SYNONYMS किया ग्ली, ग्ली का मतलब भी होता है गली में खेल के मिलती है ग्ली, एक्सट्रीम हैप्पीनेस। बच्चे के बर्थ पे मिलती है मर्थ, मर्थ का मतलब भी था एक्सट्रीम हैप्पीनेस। फिर हमने एक IDIOM सीखा था गो बनानाज। गो बनानाज का मतलब होता है आउट ऑफ कंट्रोल हो जाना। जो ये वर्ड था बर्जर्क, इसी का सिनोनिम था बर्जर्क के साथ भी गो यूज़ होता है, एमोक के साथ हम रन यूज़ करते हैं। Go bananas, go out of control. और एक हमने निप इन the bud, इस स्कॉच वर्ड का सिनोनिम सीखा था। निप इन the बड का मतलब था कि किसी चीज़ को स्टार्टिंग में ही ख़त्म कर देना। बड का मतलब होता है कली, फूल को कली, फूल में कली को ही ख़त्म कर देना, उसके लिए हमने लगा दिया निप इन the bud. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सब वर्ड्स थे हमने जो इस वीक में सीखे। प्लीज़ इन सबको रिवाइज़ करते रहा कीजिए और आपको साथ के साथ इन वीडियोज़ को प्लीज़ लाइक भी कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। ठीक है जी, thank you friends.